उक्त जमीन में जाते हैं तो उनका हाथ पैर तोड़ने का काम किया जाएगा उन्होंने कहा कि बिना ग्रामिनों की सहमती से स्टेडियम यहां बनने नहीं दिया जाएगा अभी तक पार्टी इस पसो पेस में थी कि इसके निर्मान में सरकार का कोई हाथ है लेकिन अब जब यह बात सामने आई है कि यह बोकारो स्टील और जेस्सिये के बीच एमो यू होने के बाद इसका निर्मान जेस्सिये करने वाली है तब हमें यह लगने लगा है कि ग्रामिनों की जमीन छीनी जा रही है उन्होंने कहा कि जो भी बोकारो स्टील और जेस्सिये के अधिकारी इस जमीन पर जाने का काम करेंगे जारखन मुक्ती मोर्चा तस्थानिय ग्रामिनों के साथ तीर धनुस लेकर उन्हें यहां से घेर कर ख़देडने का काम करेंगी उन्होंने कहा कि बोकारो जीला प्रसासन के अधिकारी भी ग्रामिनों के प्रती अपना जिम्मेदाराना पूर्व रवया नहीं दिखा रहे है इसलिए इनका भी विरोध किया जाएगा बताते चले कि बली डीह के नरकेरा मौजा में अंतरराश्य क्रिकेट स्टेडियम बनाने के लिए बोकारो स्टील और जेस्सीय के बीच MOU हुआ है इसके बाद नरकेरा के विस्थापितों ने स्टेडियम निर्मान का विरोध किया है और इसी को लेकर वोकारो विधायक का भी विरोध किया जा रहा है जाता है यह मानने विधायक भी जाएंगे ना तो उनका प्रहां तोड़ दिया जाएगा रहियत इतना अक्रोस है कोई भी वहां किसी भी आदमी को बर्दास नहीं करेंगे जो कि हमारी जमीन को बिना हम से पुछे हुए आप आनंफनन में जो चाहिएगा वो करिएगा वैसा बर्दास अब नहीं होगा रहतों को यहां कुछला जा रहा है दबाय जा रहा है इसलिए जो भी जाएगा कोई अपसर जाए या कोई भी एसोसेशन के लोग आए यहां प सहमति क्या कुछ भी वहां बनने के लिए अधिकारी भी जाएंगे तो उनका भी हम लोग अब जो है पहले हम लोग बात किये जो भी आया लेकिन किसी तरह का कोई पोजिटिव बात नहीं आ रही है रहत अपना बात रखे हैं कल भी मिटिंग हुई है उसमें बात बारता हु है रहतों का कोई बात को अगर नहीं सुना जा रहा है तो उनका भी विरूद किया जाएगा